बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। Welcome to my YouTube channel Shahid Ullah official. Today our topic is important anatomical terms. इससे पहले की वीडियो में हमने आपको बताया था कि anatomy हमारे साथ क्या चीज़ है। तो anatomy का जो ओल्ड डिफिनेशन है तो वो इस तरह कहती थी कि anatomy एक ग्रीक वर्ड से डिराइव है जिसका मतलब है कटिंग अप, यानी आप जो है बॉडी में कट लगाएंगे और उसके बाद वो बॉडी में किसी ऑर्गन के स्ट्रक्चर को स्टडी करते हैं। लेकिन उसके बाद हमारे साथ मॉडर्न डिफिनेशन आया जिसमें हमने ये स्टडी किया कि anatomy में हम किसी भी body part के बारे में स्टडी करते हैं, उसके स्ट्रक्चर के बारे में स्टडी करते हैं। या तो हम ये अंडर माइक्रोस्कोप करते हैं तो फिर उसको हम बोलते हैं माइक्रो anatomy. आज हम स्टडी करने वाले हैं important anatomical terms, जिसमें सबसे पहले हमारे साथ आता है हाइपो। अगर कभी भी किसी वर्ड के स्टार्ट में हाइपो आएगा तो इसका मतलब ये होगा कि इसके बाद जो आने वाली चीज़ है हम उसकी कमी के बारे में बात कर रहे हैं। जैसे हम कहते हैं हाइपो का मतलब होता है अंडर या below. For example hypoglycaemia. Hypoglycaemia जब भी ग्लाइसीमिया से पहले हाइपो आएगा तो इसका मतलब यह है कि हमारे ब्लड में जो ग्लूकोज का लेवल है वो डाउन हो गया है, तो इसलिए हम बोलते हैं हाइपोग्लाइसीमिया। और इसी तरह इसके अपोजिट अगर हम किसी चीज़ के एक्सेस अमाउंट के बारे में बात करते हैं तो उसके स्टार्ट में हम क्या लगाते हैं, हाइपर लगाते हैं। फॉर एग्जांपल एक्सेस या एबो, इसका एग्जांपल क्या है, जैसे हाइपरग्लाइसीमिया, जब हमारे ब्लड में ग्लूकोज का जो लेवल है वो नॉर्मल लेवल से ज़्यादा हो जाए तो फिर उस कंडीशन को हम बोलते हैं हाइपरग्लाइसीमिया। या हम बोलते हैं हाइपोटेंशन। हाइपोटेंशन जब हमारे ब्लड का जो प्रेशर है वो कम हो जाए तो हाइपोटेंशन, और इसी तरह हमारे ब्लड का प्रेशर ज़्यादा हो जाए तो हाइपरटेंशन, हाइपोकिलीमिया, हाइपरकिलीमिया वगैरह वगैरह। जब भी हाइपो स्टार्ट में आएगा तो वो कमी डिनोट करेगा, जब हाइपर आएगा तो वो एक्सेस डिनोट करेगा। इसके बाद हमारे साथ आता है एंडो और एक्सो। एंडो का मतलब होता है इनसाइड। फॉर एग्जांपल मैं सेल के बारे में स्टडी कर रहा हूं तो मैं सेल के अंदर की चीज़ों के बारे में स्टडी कर रहा हूं तो मैं कहूं, मैं इस तरह कहूंगा कि एंडो, एंडोसाइटोसिस या जो है ना इनसाइड the cell. और जब हम किसी चीज़ के बारे में स्टडी करते हैं और वो उससे बाहर हो तो हम उसके लिए इस्तेमाल करते हैं एक्सो। फॉर एग्जांपल स्केलेटन हमारे साथ दो तरह का होता है, एक को हम बोलते हैं एंडोस्केलेटन, यानी इसमें जो बोनी फ्रेमवर्क होता है वो बॉडी के अंदर होता है तो हम उसको बोलते हैं एंडोस्केलेटन। और अगर यही बोनी फ्रेमवर्क ये बॉडी से बाहर होगा तो फिर हम उसको बोलेंगे एक्सोस्केलेटन। इसके बाद हमारे साथ आता है एंटी। एंटी का मतलब यह होता है अगेंस्ट। जब हम किसी बात जो एंटी के बाद जो वर्ड आएगा तो वो क्या होगा, हम उसके खिलाफ बात कर रहे होंगे। फॉर एग्जांपल इसका मतलब यह है एंटीवायरल। वायरल, अभी वायरस जो है एक माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, और अगर हम इस तरह बोले कि एंटीवायरल वो चीज़ जो हम वायरस के खिलाफ इस्तेमाल करते हैं, हम बोलते हैं बैक्टीरिया एक माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, लेकिन अगर हम किसी एजेंट को बैक्टीरिया के खिलाफ इस्तेमाल करते हैं तो फिर उसको हम बोलते हैं एंटीबायोटिक्स या एंटी बैक्टीरियल। इसके बाद आता है माइक्रो। माइक्रो जब भी किसी वर्ड के स्टार्ट में आएगा तो वो हमारे साथ स्मॉल स्मॉल चीज़ों को डिनोट करेगा। फॉर एग्जांपल माइक्रो ऑर्गेनिजम्स, वो चीज़ें जो हम अंडर माइक्रोस्कोप देख सकते हैं और उसे हम अपने नेकेड आइज के जरिए नहीं देख सकते। इसके बाद आता है मैक्रो। मैक्रो का मतलब होता है लार्ज, जिसे हम अपने नेकेड आइज के जरिए भी देख सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैक्रो anatomy, जब हम बॉडी के स्ट्रक्चर को स्टडी करते हैं और वो अपने नेकेड आइज के जरिए करते हैं। फॉर एग्जाम्पल हम किसी ऑर्गन के स्ट्रक्चर को स्टडी कर रहे हैं तो फिर उसे हम बोलते हैं मैक्रो anatomy. अगर किसी वर्ड के आखिर में आई टी आई एस आएगा तो वो हमारे साथ इन्फ्लेमेशन डिनोट करेगा, वो हमारे साथ उस ऑर्गन की बीमारी को डिनोट करेगा। फॉर एग्जांपल टॉन्सिलाइटिस। अभी टॉन्सिल्स जो है हमारे गले में मौजूद होते हैं और ये हमारे लिम्फॉइड ऑर्गन्स है, और अगर कभी भी ये टॉन्सिल्स बीमार हो जाए, इसमें इन्फ्लेमेशन आ जाए, तो फिर उस कंडीशन को हम बोलते हैं टॉन्सिलाइटिस। अगर हमारा अपेंडिक्स है, हमारा एक लिम्फॉइड ऑर्गन है, ये हमारी बॉडी में मौजूद है, लेकिन अगर अपेंडिक्स में जो है इन्फ्लेमेशन काज हो जाए तो हम उसको बोलते हैं अपेंडिसाइटिस। इस तरह और भी हमारे साथ आते हैं। जब भी किसी वर्ड के आखिर में आई टी आई एस आएगा तो ये हमारे साथ इन्फ्लेमेशन को डिनोट करेगा, उस ऑर्गन की बीमारी को डिनोट करेगा। इसके बाद आता है एक्टोमी। एक्टोमी का मतलब होता है रिमूवल। जब हम बॉडी से किसी चीज को रिमूव करते हैं, फॉर एग्जांपल टॉन्सिल्स है, उसको इन्फ्लेमेशन हो गया तो टॉन्सिलाइटिस, और अगर हम इस टॉन्सिल्स की सर्जरी करें और टॉन्सिल को बॉडी से रिमूव करें तो इसको हम बोलते हैं टॉन्सिलेक्टोमी। टॉन्सिलेक्टोमी। इसी तरह अपेंडिक्स है, बीमार हो गया, इन्फ्लेमेशन हो गया तो अपेंडिसाइटिस, और अगर हम अपेंडिक्स को बॉडी से रिमूव करते हैं तो फिर हम बोलते हैं अपेंडिसेक्टोमी। फिर इसके बाद हमारे साथ बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म आता है जिसको हम बोलते हैं proximal and distal, medial and lateral. Proximal and distal ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। प्रोक्सिमल, जब भी कोई बॉडी का कोई ऑर्गन लिम्ब के साथ अटैचमेंट पे नज़दीक है तो वो प्रोक्सिमल है, और अगर वो अटैचमेंट में वो लिम्ब से जो है वो दूर है तो उसे हम फिर बोलते हैं डिस्टल। फॉर एग्जाम्पल हमारा ह्यूमरस बोन जो है ये प्रोक्सिमल है, ये मिड पॉइंट को भी अटैचमेंट में नज़दीक है और ये प्रोक्सिमल है। और अगर हम रेडियस और अल्ना की बात करते हैं तो वो हमारे साथ डिस्टल है, क्योंकि ये हमारे साथ ह्यूमरस बोन से जो है वो डिस्टल है, तो हम बोलते हैं ये क्या है, डिस्टल है। फीमर जो है हमारी बॉडी में, फीमर एक बहुत बड़ा बोन है, मजबूत बोन है, वो हमारे साथ है प्रोक्सिमल। क्यों? वो अटैचमेंट में जो है क्या है, नियर है। और अगर हम टिबिया और फिबुला की बात करते हैं तो अगर हम लिम्ब के हिसाब से उसकी कंपैरिजन करते हैं तो टिबिया और फिबुला वो डिस्टल है, और इसी तरह फीमर जो है वो प्रोक्सिमल है। रेडियस और अल्ना डिस्टल है और ह्यूमरस बोन जो है वो क्या है, प्रोक्सिमल है। ये हम इसकी कंपैरिजन के बारे में बात करते हैं। और, और हमारे साथ आता है मीडियल एंड लेटरल।
अगर बॉडी का कोई ऑर्गन जो है वो मिड पॉइंट की तरफ है तो हम उसे बोलते हैं मीडियल। और अगर इसी तरह बॉडी का कोई भी ऑर्गन वो मिड पॉइंट से क्या है, अवे है, दूर है, तो हम उसको बोलते हैं लेटरल। फॉर एग्जांपल ये मेरा हाथ है, ये हमारी बॉडी का मिड पॉइंट है और मैं अपने हाथ को इस तरह कर रहा हूँ, ठीक है। अभी ये मेरा हाथ है और मैं इसको इस तरह कर रहा हूँ या जो है इसी तरह मैं कह रहा हूँ, तो ये हमारी बॉडी की नज़दीक है, मिड पॉइंट की तरफ है, तो ये मीडियल है। ये हमारी मिड पॉइंट से बाहर की तरफ है तो ये है लेटरल। अगर मैं फीमर बोन की बात करता हूँ तो हमारे साथ इसमें आते हैं कॉन्डाइल। जो हमारी बॉडी के मिड पॉइंट की तरफ है तो उसे हम बोलते हैं मीडियल एपिकोंडाइल या मीडियल कॉन्डाइल, और जो हमारे साथ बॉडी के बाहर की तरफ है तो हम फिर उसे बोलते हैं लेटरल कॉन्डाइल। इसके बाद हमारे साथ आता है superior and inferior, sorry anterior and posterior. Anterior या वेंट्रल, ये हम किस लिए, इससे हम जो है ना फ्रंट के लिए इस्तेमाल करते हैं। जो हमारे जो फॉर एग्जांपल ये मेरा हाथ है तो ये इसका एंटीरियर, एंटीरियर या वेंट्रल पार्ट है और ये जो है इसका पोस्टीरियर या डोर्सल पार्ट है। अगर हम सामने की बात करते हैं तो एंटीरियर, और इसी तरह हम बैक की बात करते हैं तो पोस्टीरियर। और दूसरा हमारे साथ आता है सुपीरियर एंड इंफीरियर। सुपीरियर जो भी चीज़ हेड की तरफ हो, हेड के साथ नज़दीक हो, पार्ट नियर हेड, हमारी बॉडी का कोई भी पार्ट जो हेड के साथ नज़दीक हो तो उसे हम बोलते हैं सुपीरियर। और हमारी बॉडी का कोई भी पार्ट जो टोई के साथ नज़दीक हो तो उसे हम बोलते हैं इंफीरियर। फॉर एग्जाम्पल ये मेरी बॉडी है और ये हेड है, अगर कोई ऑर्गन इधर है तो हम उसे बोलते हैं सुपीरियर, अगर कोई ऑर्गन इधर है तो हम उसे बोलते हैं इंफीरियर, अगर ये कोई बिल्कुल सामने है तो एंटीरियर या वेंट्रल, और अगर बैक पे है तो पोस्टीरियर या बैक। इंशाल्लाह इसके बाद हम पोजीशन के बारे में पढ़ेंगे। अगर आपने हमारी वीडियो से कुछ सीखा हो और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें।